Guys, welcome back to my YouTube channel Medrenal with dialysis. जैसे कि आप सभी को पता है, मैं इस चैनल पर डायलिसिस से रिलेटेड वीडियो पोस्ट करती हूँ और मैंने बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन ऑफ Hemodialysis के बारे में बताया हुआ है। आज हम एक छोटा सा टॉपिक देखेंगे, nausea, vomiting और itching की प्रॉब्लम। उल्टी लगना, उल्टी का होना या खुजली क्यों होती है डायलिसिस के दौरान, और अगर होती है तो उसके कारण क्यों क्या होते हैं और उसे हम कैसे ट्रीट कर सकते हैं, इन चीज़ों के बारे में आज हम देखेंगे। तो पहला हम देखते हैं Nausea. Nausea जो होती है, Nausea मतलब होती है उल्टी के जैसा लगना, उल्टी होता नहीं है, सिर्फ लगता है। टेन परसेंट जो Hemodialysis patient रहते हैं उनमें ये देखा गया है। vomiting की प्रॉब्लम फिफ्टी परसेंट पेशेंट में देखा गया है कि ये प्रॉब्लम होती ही है। अब इसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं जिसको इटियोलॉजी या कॉजेज़ बोला जाता है। पहला कारण हाइपोटेंशन, हाइपोग्लाइसेमिया हो सकता है, हाइपर एसिडिटी के कारण भी हो सकता है। जो डायलिसेट का वाटर रहता है वो हाई वाटर सिंड्रोम होता है, उस कारण भी हो सकता है। यूरेमिया के कारण यूरिक एसिड का, यूरिया का बॉडी में बढ़ जाना, उस कारण से भी। और फर्स्ट टाइम डायलिसिस होता है तो क्या है, पेशेंट का बॉडी उसको अडॉप्ट नहीं कर पाता है, उस टाइम पे भी ये प्रॉब्लम होती है, जिसे डिसइक्विलिब्रियम सिंड्रोम बोला जाता है। अब देखते हैं itching की प्रॉब्लम। itching खुजली है ना, ये नाइन्टी परसेंट पेशेंट में देखने को मिलती है। ये एलर्जिक रिएक्शन के कारण हो सकती है, due to plastic, formalin. Plastic और फॉर्मेलिन अब ये कहाँ से आया है ना, तो देखो डायलेजर का जब रीयूज़ किया जाता है तो पहले फॉर्मेलिन का यूज़ किया जाता है। खैर अभी तो ये बैन हो चुका है, लेकिन पहले यूज़ किया जाता था। और जो भी केमिकल्स हम डायलेजर रीयूज़ में यूज़ करते हैं उस कारण से भी क्या होता है, itching की प्रॉब्लम हो सकती है। प्लास्टिक के कारण हो सकती है, एलर्जिक टू आयोडीन, आयोडीन के कारण किसी किसी को एलर्जी होती है। सेकेंडरी हाइपरथायरॉयडिज्म, ठीक है, सेकेंडरी हाइपरथायरॉयडिज्म जिसको प्रॉब्लम होती है उनमें भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। उसके बाद जैसे कि किसी किसी का स्किन ड्राई रहता है, स्किन ड्राई होने की वजह से itching की प्रॉब्लम होती है। Abnormal level of calcium, magnesium, phosphorus, इन तीनों का एकदम से बॉडी में बढ़ जाना, यूरेमिया, एंजाइमा, डायबिटीज़, एनीमिया, ये सारे जो पेशेंट रहते हैं इनमें भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है। कारण और हो सकता है इन्वायरमेंटल इशू। इन्वायरमेंटल इशू मतलब जैसे कि गर्मियों के दिन रहते हैं, हॉट वेदर रहता है, उस टाइम पे itching की प्रॉब्लम बढ़ सकती है। एक ही जगह पर जैसे कोई पेशेंट एडमिट है, पेशेंट एडमिट होने से बेड शोर की प्रॉब्लम हो जाती है, तो इस कारण से वहाँ पे क्या होते हैं, खुजली होता है, उस कारण से रैशेस और अदर प्रॉब्लम देखने को मिलते हैं, जहाँ पे एकदम पैची टाइप के हमें दिखाई देते हैं। क्लॉथिंग इशू हो सकता है। क्लॉथिंग इशू क्या हो सकता है, कई लोग बहुत टाइट कपड़े पहनते हैं उस कारण से भी, और जो कपड़े रहते हैं वो मुलायम नहीं होते हैं किसी किसी के, तो उस कारण से भी itching की प्रॉब्लम हो सकती है। मैनेजमेंट देखेंगे कि अगर पहला तो अभी हमने देख लिया itching और Nausea और vomiting क्यों होती है।
अब जब वो होगी तो हम उसको मैनेज कैसे करेंगे? जैसे vomiting और nausea की प्रॉब्लम हुई तो सबसे पहले तो हमें हाइपोटेंशन को ट्रीट करना है। हाइपोटेंशन के कारण vomiting हो रही है तो हम मेडिसिन भी दे सकते हैं, उसमें मे मेटाक्लोप्रामाइड, ऑनडेनसेट्रॉन, ये मेडिसिन हम यूज़ कर सकते हैं फॉर vomiting. itching के लिए क्या कर सकते हैं, एंटी हिस्टामिन लाइक एविल जिसमें फेनरामिन होता है, ये यूज़ कर सकते हैं हम। जैसे मैंने बताया टाइट कपड़े पहनते हैं तो लूज़ क्लॉथ पहनना है जो नॉन इरिटेटिंग हो, कर सकते हैं हम। जो भी itching की प्रॉब्लम हो रही है या nausea vomiting की प्रॉब्लम हो रही है, सबसे पहले हमें ये ध्यान रखना है कि वो किस कारण से हो रही है। अगर हमें कॉजेज़ पता है तो हम मैनेजमेंट भी बहुत आसानी से कर सकते हैं। लाइक हाइपोटेंशन के कारण हो रही है तो हम हाइपोटेंशन को मैनेज करेंगे। हाइपोटेंशन को कैसे मैनेज करना है इसके लिए मैंने एक प्रॉपर वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, तो उसको आप देख सकते हैं। हाइपोग्लाइसेमिया के कारण भी vomiting होती है तो उसको भी हम ट्रीट करेंगे, ठीक है। अगर ये कारण हमें नज़र नहीं आ रहे, हमें कुछ दूसरे कारण नज़र आ रहे हैं तो उसमें हम मेटाक्लोप्रामाइड और ऑनडेनसेट्रॉन यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हमें पहले से ही पता होता है कुछ पेशेंट्स को प्रॉब्लम होती ही है तो हम उसको डायलिसिस के पहले ही मेडिसिन दे दिए रहते हैं ताकि उनको ड्यूरिंग डायलिसिस प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद management of itching, management of itching में क्या है, एंटीहिस्टामिन हमने दे दिया, इसमें एविल है, एविल में फेनरामिन होता है, ये नॉर्मल हम itching के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा भी और बहुत सारी मेडिसिन होती हैं जो हमें डॉक्टर या कंसल्टेंट से ही लेनी है। यूजिंग लूज क्लॉथ, क्लॉथ को हमको लूज़ यूज़ करना है। यूज़ विटामिन डी एनालॉग और यूजिंग अनस्टेंड बाथ प्रोडक्ट। अनस्टेंड मतलब जो सुगंधित नहीं होती है वो हमें यूज़ करनी है। सो थैंक यू गाइस, ये मेरा आज छोटा सा टॉपिक था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए और अगर नोट्स चाहिए होंगे तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। और बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं एवी फिस्टुला के बारे में, अगर आपको जानना होगा तो सारे वीडियोस के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, एक बार उसको ज़रूर देखिए।